Hello friends, weekly podcast में आप लोगों का स्वागत है। आ, उम्मीद करता हूं कि आप हमारा पॉडकास्ट रेगुलरली सुन रहे होंगे और जिनको जरूरत है उनको फॉरवर्ड भी कर रहे होंगे, उनके साथ शेयर और डिस्कस भी कर रहे होंगे। ये वीक जो हमने देखा, वॉलेटिलिटी देखी, पहले थोड़ी सी गिरावट देखी शुरुआत के दो दिन, उसके बाद लास्ट के दो तीन दिन में हमने लोअर लेवल से रिकवरी देखी। nifty का जहां तक सवाल है, लोअर लेवल ग्यारह हजार एक सौ पिचासी, eleven thousand one eighty five के लेवल से nifty ने एक रिबाउंड दिखाया है and the closing which we have seen was at around eleven four sixty four levels. Friday की आज की क्लोजिंग ग्यारह चार सौ चौसठ के आसपास है। नेक्स्ट वीक क्रूशियल वीक होगा, अच्छा मोमेंटम बिल्डअप हो सकता है अगर ग्यारह पांच सौ के ऊपर nifty सस्टेन हुआ। If Nifty is able to sustain and break the levels of eleven five hundred on higher side, then we can see a very good upside move in Nifty. और फिर वापस से हम ऊपर में ग्यारह सात सौ, ग्यारह आठ सौ तक के लेवल नेक्स्ट वीक में देख, देख सकते हैं। और एक बार ग्यारह आठ सौ का लेवल ब्रेक हुआ तो उसके बाद तो बहुत बड़ा अपसाइड मूव nifty के अंदर देखने को मिलेगा। nifty का जो नीचे में सपोर्ट है ग्यारह हजार चार सौ का इमीडिएट ट्रेडिंग के लिहाज से है और उसके बाद जो नेक्स्ट सपोर्ट है ग्यारह दो सौ के आसपास है। यानी नेक्स्ट वीक के लिए आप लोग को जो ध्यान रखना है ग्यारह दो सौ, eleven two hundred, eleven four hundred, ग्यारह चार सौ, ये दो सपोर्ट लेवल्स है। अगर ये टूटते हैं तब तो एक अच्छा फॉल आएगा, अगर नहीं टूटते हैं और ग्यारह पांच सौ ऊपर में टूटता है तो पहला टारगेट बनेगा eleven seven hundred, eleven eight hundred के। इलेवन एट हंड्रेड के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिलती है और अगर कोई पॉजिटिव न्यूज आ जाती है तो nifty एक बड़ा अपसाइड मूव दिखाएगा और फिर नए लाइफ टाइम हाई लेवल्स हमको nifty के अंदर जल्दी ही देखने को मिल सकते हैं। ये तो रहा nifty का। अब bank nifty, bank nifty ये पूरे हफ्ते कंपेयर टू nifty ज्यादा वीकनेस दिखाया। मोरेटोरियम की न्यूज की वजह से बैंकों की पोजीशंस ऑलरेडी टाइट है, मोरेटोरियम के ऊपर कोई न्यूज नहीं आ रहा है, उससे रिलेटेड हमने बैंकिंग शेयर्स में, फाइनेंशियल NBFC में दबाव देखा है और पूरे हफ्ते bank nifty में हमें एक सेलिंग प्रेशर और एक दबाव देखने को मिला है। bank nifty इस हफ्ते में लास्ट पांच दिनों में हमने देखा ऊपरी लेवल से तेईस हजार के लेवल से एक वन वे फॉल हमको देखने को मिला और नीचे में हमें आ, करीब करीब बाईस हजार, ट्वेंटी टू थाउजेंड तक के लेवल्स हमको देखने को मिले। तो मेरे को ऐसा लगता है कि अब नेक्स्ट वीक जिस तरह से मैंने कहा nifty के लिए क्रूशियल होगा, उसी तरह से bank nifty के लिए भी क्रूशियल होगा। bank nifty के अंदर जो इमीडिएट सपोर्ट लेवल्स है ट्वेंटी टू थाउजेंड, बाईस हजार और दूसरा सपोर्ट नीचे में इक्कीस सात सौ, इक्कीस पांच सौ के आसपास होगा। ये दो सपोर्ट लेवल्स bank nifty में आपको ध्यान में रखने हैं। अब रेजिस्टेंस की बात, bank nifty के अंदर अगर ऊपर में ट्वेंटी टू सेवन हंड्रेड और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, ये दो रेजिस्टेंस लेवल्स है। Twenty two seven hundred and twenty three thousand, ये दो रेजिस्टेंस लेवल है। ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक होते ही सबसे पहले तो टेक्निकल ब्रेकआउट मिलेगा, जिसके अंदर ऊपर में twenty three thousand five hundred से लेके twenty three thousand nine hundred तक का अपसाइड मूव देखने को मिलेगा। और अगर कोई पॉजिटिव न्यूज आई जो मार्केट्स के लिए और बैंकिंग्स के लिए पॉजिटिव हुआ तो फिर हमें bank nifty के अंदर पच्चीस हजार प्लस के लेवल भी देखने को मिल सकते हैं। तो आप लोगों को क्लोजली वॉच करना है, जो मैंने लेवल्स कहे उनको ध्यान में रखें। नेक्स्ट वीक में अगर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट आया तो एक अच्छा मूव bank nifty के अंदर देखने को मिलेगा। bank nifty में अगर ब्रेकआउट आया तो banking stocks और finalstocks बहुत बढ़िया अपसाइड मूव दिखाएंगे। एस बी आई पे नजर रखिए, आज फ्राइडे को क्लोजिंग सेशन में एस बी आई में खरीदारी देखने को मिली है और दो सौ के ऊपर हमने देखा है कि एस बी आई आया है, तो हमें ऐसा लगता है कि नेक्स्ट वीक के अंदर एस बी आई में एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है। एस बी आई की क्लोजिंग दो सौ दो के आसपास हमको देखने को मिली है। दस परसेंट का अपसाइड मूव आप मान के चले एस बी आई के अंदर नेक्स्ट वीक के अंदर देखने को मिल सकता है, अगर ये नीचे में एक सौ नब्बे, एक सौ पचानवे के लेवल नहीं तोड़ता है तो। इसके साथ साथ bank of Baroda, P N B, Canara bank ये भी पीछे पीछे चलेंगे। रही प्राइवेट बैंकिंग स्पेस की बात, तो आप लोग वॉच वॉच कीजिए। I C I C I bank, Axis bank, H D F C bank, इस हफ्ते तो इन्होंने गिरावट दिखाई, दबाव दिखाया, लेकिन अगर मार्केट्स में रिबाउंड आया तो ये banking stocks में भी तेजी का मूव देखने को मिलेगा। finalstocks में इक्विटास हो गया, उज्जीवन हो गया, महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस हो गया, एल एंड टी फाइनेंस हो गया, मन्नापुरम हो गया, इन स्टॉक्स को क्लोजली वॉच कीजिए। नेक्स्ट वीक में एक अच्छा अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है। podcast को सुनने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। रेगुलर अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए, हमें फॉलो कीजिए। सोशल साइट्स पे जहां आप जाओगे हमें पाओगे। Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, Telegram, सब जगह हम मौजूद है सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। हम वहां पे रेगुलर अपडेट्स भी देते रहते हैं, तो हमें फॉलो कीजिए, व्यूज का फायदा उठाइए, ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाने की कोशिश कीजिए। अपने नियर एंड डियर वंस को, दोस्तों को, फैमिली फैमिली में फ्रेंड्स को, इन लोगों को व्यूज दीजिए सो that वो लोग भी पैसा कमा सके। मिल के आगे बढ़ेंगे तो सबको फायदा होगा। कर भला तो हो भला। इसी के साथ आज का podcast यहीं खत्म करते हैं। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। वीकेंड एंजॉय कीजिए, फैमिली के साथ अच्छे से खुशी के साथ बनाइए। मंडे को फिर मिलेंगे। Thank you very much, bye.